Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Class 8 का चैप्टर Factorisation का टॉपिक Middle term splitting. इससे पहले भी हम लोग चैप्टर Factorisation की दो वीडियो पोस्ट कर चुके हैं जिसमें हमने समझाया था factorisation by taking common factor, by regrouping method and using identities. आप जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, Middle term splitting मतलब स्प्लिटिंग ऑफ Middle term. चलिए समझते हैं एग्जाम्पल से। मैं आपको समझाती हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो हमारा पहला स्टेप क्या होता है, जो भी फर्स्ट टर्म होती है, यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या है, एक्स स्क्वायर, उसका कोएफिशिएंट को आइडेंटिफाई करना। तो यहाँ पे क्या है कोएफिशिएंट 1, जिसको हम लिखते नहीं है। अब जो लास्ट टर्म है उसका नंबर, मतलब जो लास्ट टर्म के अंदर आपको कभी भी कोई वेरिएबल नहीं मिलेगा, वहां पे पूरा नंबर ही होगा। तो यहाँ पे क्या नंबर है, 8। इन दोनों को मल्टीप्लाई करना, तो क्या आ जाएगा, 8। ये होता है आपका फर्स्ट स्टेप। अब सेकंड स्टेप क्या है, अब आपको इस नंबर के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनका सम क्या आ जाए, जो नंबर होगा Middle term में। अब क्या है, 6, मतलब हमको 8 के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनका सम क्या आना चाहिए, 6। चलिए करते हैं। 8 का क्या हो गया, 1 इंटू एट, टू फोर जा एट एंड फोर टू जा एट, मतलब सेम ही हो गया, लिखते नहीं है। अब चेक करते हैं, 1 प्लस एट क्या हो जाएगा, 9, नहीं तो अलग हो गया, 2 प्लस 4 6, मतलब 2 और 4 क्या हो गए, 8 के ऐसे फैक्टर जिनका सम क्या आ गया है, 6। तो अब चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं, equals to x square plus two plus four bar x plus eight. अब मैंने इसको ये ऐसे ब्रैकेट में लिख लिया है, चाहे तो इसको ऐसे मतलब एक बार में ही लिख सकते हैं direct, two x plus four x plus eight, as you wish, आपको ऐसा अच्छा लगे ऐसे लिख लीजिए। पहले देख सकते हैं इन दोनों को ऐड करने पर सिक्स एक्स ही आ रहा है, मतलब हमने सिर्फ Middle term को दो पार्ट में स्प्लिट कर दिया है। चलिए अब शुरू करते हैं। अब हमको क्या करना है, जैसे हमने सीखा था ना रीग्रुपिंग मेथड, हमको वो ही अप्लाई करना है। मैंने आपको समझाया था ना, कुछ कुछ क्वेश्चन में ये अरेंज होते हैं और कुछ में हमको अरेंज करने पड़ते हैं। चलिए चेक करते हैं क्या इन दोनों टर्म्स के अंदर कुछ कॉमन है। यहाँ पे क्या है, दो बार x आ रहा है, यहाँ पे टू एक्स, मतलब यहाँ पे x कॉमन है। यहाँ पे चेक करते हैं, यहाँ पे कुछ कॉमन है, हाँ यहाँ पे क्या कॉमन है, 4, तो मतलब हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए करते हैं। हम लोग अब क्या कर लेंगे, x को कॉमन ले लेंगे।
अब हम लोग क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को एक्स से डिवाइड करेंगे। यहाँ पे क्या है, एक्स पावर वन जिसे लिखते नहीं, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओनली एक्स। अब यहाँ पे क्या है, टू एक्स को डिवाइड करेंगे एक्स से तो क्या बच जाएगा, टू, क्योंकि एक्स एक्स कट जाएगा, ब्रैकेट क्लोज। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, फोर, यहाँ पे क्या ले लेंगे, प्लस फोर कॉमन। अब ये फोर से फोर कट जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा, ओनली एक्स। अब जब एट के फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, टू, यहाँ पे क्या आ गया, एक्स प्लस टू। अब हमें क्या चेक करना है, यहाँ पे जो नंबर है और ये नंबर क्या सेम है, तो गाइज ये हमेशा सेम होंगे। अगर सपोज ये आपके सेम नहीं आ रहे हैं, मतलब ये जो नंबर दिए हुए हैं ना ये अरेंज नहीं है, आपको अरेंज करना है। ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जिनमें कुछ ना कुछ कॉमन आ जाएगा, बट तो यहाँ तक क्वेश्चन आएगा तब तक ना आपको देखेंगे आप कि ये दोनों कॉमन नहीं हो रहे होंगे, मतलब आपको उसे दोबारा अरेंज करना है। यहाँ पे तो ये कॉमन है, चेक कर लेते हैं कुछ कॉमन है, हाँ ये दोनों सेम है, x plus two x plus two. अब हम क्या करेंगे, इनको कॉमन ले लेंगे। अब यहाँ पे ये एक्स से ये इधर आ जाएगा और ये प्लस फोर इधर। तो I think आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की, तब तक मैं इसको रेज कर देती हूँ। तो गाइज ये रहा हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल। अब हमें सबसे पहले क्या करना था, इस टर्म का क्या है कोएफिशिएंट टू और लास्ट टर्म क्या है ट्वेंटी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना तो क्या आ जाएगा फोर्टी। अब मैं फोर्टी के ऐसे फैक्टर कर दी, इनका सम क्या आना चाहिए माइनस थर्टीन। सबसे हम थर्टीन देखते हैं, सिर्फ पहले फैक्टर कर लेते हैं फोर्टी के, One into forty, two into twenty, four into ten, five into eight, हाँ बस ये ऊपर। अब चेक करते हैं क्या फोर्टी प्लस वन क्या हो जाएगा, फोर्टी वन, नहीं सेम नहीं है। ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू हो जाएगा, ये भी नहीं है। फोर प्लस टेन फोर्टीन हो जाएगा, ये भी नहीं है। एट प्लस फाइव थर्टीन आ गए। अब बट यहाँ पे तो ये माइनस का है, यहाँ पे तो ये प्लस का है, अब कैसे करेंगे, अब हम लोग क्या करेंगे, अगर सपोज हम लोगों ने पहले इसको लिख लेते हैं एक बार इधर। अब हम लोग अगर इन दोनों को प्लस का लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये थर्ट ये थर्टीन जो है प्लस का आएगा। बट अगर सपोज हमने इन दोनों को अगर हम ले लेते हैं माइनस का, तो क्या आ जाएगा माइनस थर्टीन। तो मतलब हमें अब क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को लेना पड़ेगा माइनस का। एक बार चेक कर लेते हैं पक्का इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे प्लस फोर्टी आ रहा है ना, एट फाइव जा फोर्टी, और साइन किसका आएगा प्लस का। क्यों आएगा, क्योंकि क्या होता है माइनस मल्टीप्लाई माइनस प्लस, तो मतलब फोर्टी है। चलिए इसको नोट डाउन कर लेते हैं नीचे।
टू एक्स स्क्वायर माइनस, अब गाइस यहाँ पे हमको क्या क्या लिखना है, माइनस फाइव और माइनस एट। अगर सपोज मैं यहाँ पे माइनस फाइव एक्स लिख दूंगी तो यहाँ पे कुछ कॉमन नहीं आएगा, हमको पहले से ही पता है मतलब, तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इसको आगे लिख लेते हैं माइनस एट एक्स को और माइनस फाइव एक्स को बाद में लिखते हैं। उससे क्या होगा, हमको इजियर होगा सॉल्व करने के लिए। चलिए देखते हैं। पक, अब ऐसे हो चुका है, हम क्या करेंगे इसमें अगेन रीग्रुपिंग। तो क्या कॉमन आ रहा है इन दोनों में, टू एक्स। अब टू एक्स को बाहर ले लेते हैं, यहाँ भी कुछ कॉमन है पक्का, हाँ यहाँ पे क्या कॉमन है, फाइव। हम टू एक्स कॉमन ले लिया है बाहर। अब डिवाइड करेंगे टू एक्स स्क्वायर को टू एक्स से, तो यहाँ पे ये, यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे टू, तो यहाँ पे सिर्फ क्या बच जाएगा, एक एक्स, टू से टू कट जाएगा, एक्स आ गया। अब एट एक्स को डिवाइड करेंगे टू एक्स से, एक्स एक्स कट जाएगा, टू फोर जा एट माइनस फोर। अब यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे क्या कॉमन था, फोर। अगर सपोज मैं यहाँ पे सिर्फ फोर कॉमन ले लेती हूँ तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये एक्स जो बचेगा, और सॉरी फाइव, हाँ अगर मैं यहाँ पे सिर्फ फाइव कॉमन लूंगी तो यहाँ पे बाद में जो एक्स बचेगा वो किसका बचेगा, माइनस का, और ये जो फोर बचेगा इसका बच जाएगा प्लस का, मतलब साइन अलग अलग हो जाएंगे, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, फाइव लेना पड़ेगा कॉमन माइनस का। तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस फाइव कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे एक्स किसका बचेगा, प्लस का, क्योंकि यहाँ पे आगे माइनस आ गया, साइन चेंज हो जाएंगे, और ये फोर किसका बचेगा, माइनस का। तो अब थोड़ा इसको मैं इरेज कर दी साइड वाले को। अब यहाँ पे कितनी टर्म बची है, ये रही फर्स्ट टर्म और ये टू टर्म्स बची हुई है। अब क्या इन दोनों के अंदर कुछ कॉमन है, चलिए चेक करते हैं। हाँ यहाँ पे ये x माइनस फोर है, यहाँ भी x माइनस फोर है, तो इन दोनों को हम क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। मैं बाहर कॉमन में आ गए, यहाँ पे क्या बच जाएगा, टू एक्स, और ये जो साथ में आएगा इसके माइनस, यहाँ पे क्या आएगा, माइनस फाइव। तो इसका आंसर क्या हो गया, ये। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, तब तक मैं इसको रेज कर देती हूँ। तो गाइस हम लोग हर एक क्वेश्चन अलग अलग कैटेगरी के लिए जाके ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चलिए शुरू करते हैं। अब ये रहा हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल। तो गाइस अब यहाँ पे क्या हो रहा है, इस बार ये दोनों माइनस और माइनस के हैं। हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पे क्या है कोएफिशिएंट वन, यहाँ पे क्या है फिफ्टी फोर, दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो फिफ्टी फोर ही आएगा डेफिनेटली। अब इसके फैक्टर करने हैं। अब जैसे कि यहाँ पे फिफ्टी फोर किसका है, माइनस का, तो अब हमको क्या करना है, फिफ्टी फोर के ऐसे फैक्टर करने हैं जिनको माइनस करने पे क्या आ जाए, थ्री। अब गए जैसे कि यहाँ पे था प्लस का, हम लोग क्या करते थे प्लस, पर अब यहाँ पे किसका है माइनस, में अब हम क्या करेंगे माइनस। तो चलिए करते हैं। तो क्या हो जाएगा, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो क्या हो गए सिक्स और नाइन। अब हम दोनों जब इन्हें करेंगे नाइन माइनस सिक्स तो क्या आ जाएगा थ्री। अब बट यहाँ पे ये थ्री किसका है, अगेन माइनस का, तो हम लोग क्या करेंगे, जो बड़ा वाला नंबर होगा, कौन सा बड़ा है नाइन माइनस सिक्स में से नाइन, तो इसको हम लोग कर देंगे माइनस का और सिक्स को कर देंगे प्लस का। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं, x square minus nine x plus six x minus fifty four. आप लोग उसको सॉल्व करके भी देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि आपने सही करा है ना। इनको सॉल्व करने पे यही आ रहा है ना, देख लीजिए आ रहा है। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। अब अगेन क्या करना है हमको, रीग्रुपिंग। तो x square minus nine x, अब क्या कॉमन आ रहा है, एक्स, हमें क्या ले लेंगे एक्स कॉमन। यहाँ पे क्या बच जाएगा, एक्स एक्स कट जाएगा, ओनली एक्स आ गया। अब यहाँ पे क्या है माइनस नाइन एक्स, तो एक्स एक्स कट जाएगा, यहाँ पे क्या बच जाएगा माइनस नाइन। यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ पे क्या कॉमन है सिक्स, यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस का सिक्स। अब सिक्स सिक्स कट जाएगा, यहाँ पे क्या बच जाएगा एक्स। और अब सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, यहाँ पे क्या आ गया नाइन। चेक करते हैं दोनों टर्म्स के अंदर कुछ कॉमन है या नहीं है। हाँ कॉमन है, क्या कॉमन है, x माइनस नाइन से बाहर ले लेते हैं इसलिए x माइनस नाइन। यहाँ पे क्या बच जाएगा अब x प्लस सिक्स। तो आई थिंक अब आपको समझ में आ गया होगा। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे Factorisation की और वीडियोस नहीं देखी तो यहाँ से देख लीजिए। Thank you so much for watching.